जर्म थेवरी अफ डिजीज ए जर्म थेवरी अफ डिजीज मतलब मांचे लाए रोग किटानु को कारण ले लागशा त्यो थेवरी कल ले दियेको हो तो यो थेवरी भने को कल ले दियेको हो तो यो थेवरी चाहें लुईस पास्टर ले दियेको कल ले दियेको हो ए जर्म थेवरी अब डिजिकल ले दियेको हो लुईस पास्चर भनने बेग्यानिक ले दियेको हो एता अब अरनुस यो जर्म थेवरी मा केके कुडा भनेको छा तेसमा योड़ा चेन जस्तो बनाई येको हो जसमा योड़ा के भनेको छा भने सब बंदा पहिला एजेंट हुन्छ, एजेंट बने को रोग को किटानू, अब एजेंट छा बने, एजेंट कसको सरीड मा जान्छ, ता मानिस को सरीड मा जान्छ, रा मानिस को सरीड मा जा अब एजेंट जान्छ, बने, मानिस लाइक ये लाग छा ता रोग लाग छा, एई, यो थेवडी मा क्ये भनेको हो? डेजेंट म्यान्रद दिजीज मतलब रोग को किटानू उन्छा रोग को किटानू मानिस को सरीर्मा जान्छा रो मानिस लेचाई के लाग्षा रोग लाग्षा भने जर्म थेवडी अफ डिजीज मा लुइस पास्सरली यो कुड़ा भने को हो यो थेवडी थेवडी जर्म थेवडी ये भुजनू बैयो अजूर यो बिकैजी को हुनून्छा देञा ए ता इपिडेम लोजिकल ट्राइड भने को ट्राइड भने को तीनोटा कुडा को समिष्रन लाए ट्राइड भणिंश, रयस्मा तीन ओटा कुडाको रिलेसन देखायेको, सम्मन देखायेको, कि मानिस लाए रोग लाग नको लागी, यो तीन ओटाई कम्पोनेंट मिलियो भने, मात्रै मानसे लाए रोग लाग सा, नतर लाग देन, योटा भईयो एजेंट, और को होस्ट, औ अब यो तीन ओटामा, एजेंट भनेको रोग को किटानू भईयो, होस्ट भनेको एग्जाम्पल को लागी हामी योटा मानिस भईयो, अधवाद जनावर कोनी होना सक्षा, रहिन भायरोमेंट भनेको बाताबरन भईयो, अब अल्ला, मैं आधवारले सम्झाव जियो, होस् हो देञा, मानुश यो होस्ट छाहिना, एजेंट चा मातरे रीर नावर को एब अधवारोमेंट मान छा, मान चेलाई रोग लाग छा, लाग दे लाग देना, किना भने रोग लाग लाइको लाइकी चाहिन छा, तो मानिस चाहिन छा, और एजजेंट भय पनी, इइनभाय म मिले पनि मानिस जब समात्वा होस्ट जब समा हो दे ना तवासमा मानिस लाइ रोग जहीं लाग देना अ मानुस होस्ट पनी छ इन्भायरोमेंट पनी छ तरक जटीव एजण छही ना मांचेलाए डोग लाग चा लाग देला त्यसेले भनेको च एपिडेम़ लोजीकल ट्राइड मा कि एजेन्ट होस्ट राइडोमेंट को रिलेशन यदी रामरो संग मिलियो बने मात्राइ मांचेलाए डोग लाग चा बनेको वह यह तीन उटाको रिलेशन जनाको हो यहां यह तीन उटे हुनू पर्षा मान्छेलाई रोग लाग नको लागी, नत्र अन्मे था मान्छेलाई रोग लाग देना भने भनेको छ ए अब यार नोस एजेन्ट भनेको रोग को कारक्त तो क्ये कारणले रोग लागछा होस्ट भनेको जसलाए रोग लागछा मानिस हुन जक्छा यात जाना अबर हमी पर्षो मानिस को बाड़ेमा तेस कारणले मानिस मां हमी कुड़ा गड़ो होस्ट भनेको मानिस भायो राइन भायरोमेंट भनेको बात आवरनला एजेंट पनी छा होस्ट पनी छा तरा इन भायरोमेंट मिले को छाई न भने मानिस लाई रोग लाग देन त्यस कार्णी यो ती नोटे को समिशरन भायराम मानते मानचे लाए रोग लागना सक्ष यो इपिडेमोलोजिकल ट्राइड मा भने कुछ अब यार नुस एजेंट मा आमी एजेंट को कुड़ा गर चोए लोकसेवा मा असमा कस्तो क्वेशन सोच बने इपिडेमोलोजिकल ट्राइड मा क्यक्य समा कती वडा कमपोनेंट हो तो तीन होड़ा एजेंट, होस्ट, इवारोमेंट तलक मा ते कुण पर देना ते एजेंट दिन छो रोग को चाहिए इवारोमेंट पन दिन छो औरको कुणे दियो भने तेला जाहिए के गरने अब एजेंट मा एजेंट धेरे परकार को होंचा तरह मेंली आमी तीन परकार को पर्षों योटा फीजीकल एजेंट, फीजीकल एजेंट भायो योटा औरको केमिकल एजेंट होना सक्षा फीजीकल, केमिकल ररको बायलोजिकल है मेनली हाँ मी तीनोटा ऎजेंट को बारेमा परदशां अब यो तीनोटा एजेंट माहर नूश physical, chemical र बायलोजीकल एजेंट चमा मेनली तीन परकार को उँश physical agent बने को मानिस लाए physical agent बाड़ पनी लाग चारो यवटा एग्जांपल को लागी कोल्ड बाट फोरस्ट बाइट हरु उनला शक्छअ, यह भनेको फीजिकल एजेंट होए, हीट, कोल्ड, एलेक्ट्रिक, रेडियेंट शईन, अतबा जे जे बशतु हरु आमी हेर्छौ, नो लीभिंग थींग हरु यह सब भनेको फीजिकल एजेन्ट अंतरगत आउने करता हो योड़ा सक केमिकल एजेंट, केमिकल एजेंट मा एसिड हुना सक्षा, याता अलकाली हुना सक्षा, याता हैड्रोकुलोरिक एसिड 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 टीको मात्रा धेड़े भवयों भवने उन शाता मान्छिवाला चाहिए गस ट्राइटीस भवने शमास्चे अउन शा अर्को मेटाबोलिक अल्कालोस विद्यार्थ उर्लाइक कासरे जुकह आीर कुई चाल्सी न सोच है कन्फुजन बनाऊनों को लागी which of the following is not a biological agent तलको मद्य कुन biological agent हुई न अप्शन मादिन छा भाईरस, बेक्टेरिया, प्रोटोजुवा रहीट कुन पर देना बहनुस्ता? अलो? हीट पर देना हीट कुन agent माँशा था? हीट कुन agent माँशा? फिजिकल माँशा, एकदम रामरो तेसे गाड़िया अरको कोईजन स्वा दिना सक्षा तलको मद्य कुन चाए physical agent हुई न अप्शन मादिन छा हीट, कोल्ड, रेडियेशन अनि दिन छा एसिड कुन हो देना बनुस्ता? तलको मद्य फिजिकल एजेंट कुन हुई ना? हीट, कोल्ड, इलेक्ट्रिक है ना? अरको एसिड दिन छा कुन लगाऊने? ते एसिड लगाऊने? एई? एसिड बुजनु बहो यो फिजिकल एजेंट बने को? और चेमिकल एजेंट रभाइलोजिकल एजेंट मने को? के साथ योर ले मुआन ब्रद गरन भाचाई क्या हो? बोलनु उनना किना? सार, केमिकल मा चाहिए याद गरन भाचाई क्या हो? अलकाली भायो तेसे गरी अरको हाइड्रो क्लोरिक एचिड, सोडियम, पोटासियम इनी अरुआने को? केमिकल एजेंट मा आउए ला, अब अब अगी मेले पढ़ाको थिये होस्ट फाक्टर स्ट्रोंगली रिलेटेड टू डीजीज अब हैरनुस होस्ट भनेको ता हामी मानिस लाइब बुच्छा हो है न, अब होस्ट संग के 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 कुड़ा रिलेटेड छा? होस्ट मा के के हुँँचा जासते हामी मानिस भायो बने हामी मा के के हुना सक्छा? एज हुना सक्छा त्यासे गारी सेक्स हुना सक्षा, सेक्स बनेको मेल या फिमेल त्यासे गारी ओकुपेशन हुना सक्षा, मान इसले कुने काम पनी गर्षा त्योड़ा बाई ओकुपेशन पनी हुना सक्षा तेसे गड़ी अरको छा एज, सेक्स, अकुपेशन, अरको मैरिटले स्टाटस क्यो मांचे मैरेड हो के अन मैरेड हो तियो अनसर पनी मांचे लाए रोग लाग छा इनी अरू के को एग्जाम्पल भायो ता होस्ट को है ता होस्ट माय आदगर्ण वाला एज, सेक्स, अकुपेशन, मैरिटले स्टाटस इनी अरू भाने को कल्चर इनी अरू भाने को होस्ट अंतरगत परशा अब क्वेशन मां स्वाचा वीच अब दा फोलोईंग इस नोट रिलेटेड टू होस्ट आफ्चन मा दिंचा एज, सेक्स, अकुपेशन रो भाइरस कुन पर दे ला? भाइरस भाइरस अही पर दे ला एकदाम रामडो एता एज माचा ही यह पर दे ला ता होस्ट माय आदगर्ण वाला कि ता एज, सेक्स,अकुपेशन अब यो होस्ट मा पनी रोग संग सब बन्दा बढ़ी कुन रिलेटेड उन्छ तो योँँँच एज हुन्छ एज अनुसार होस्ट फैक्टर संग सब बन्दा बढ़ी मैंच खाने बने को एज फैक्टर होए किना बने मानिस लाई उमेर अनुसार बढ़ी रोग लाग छा तेस कारण होस्ट फैक्टर स्ट्रोंगली रिलेटेड टू डिजीज इज एज याद गरनोल आगी पनी तब आरले मा यो बने को थियें कि होस्ट फैक्टर संगस सब बन्दा बड़ी के रिलेट गर्शा रोग मात एज ले रिलेट गर्शा है अगार याँ अब अब चा इन्भाइरोमेंट एज एंट हामी बुझी सक्यो होस्ट पनी बुझी सक्यो और को चा इन्भाइरोमेंट है अब इन्भाइरोमेंट मा पनी बुझनुस इन्भाइरोमेंट भनेको के हो ए ना इन्भाइरोमेंट है ता इन्भाइरोमेंट भनेको के हो ता बाता बरण को बारेमा अध्यान गर्णु है इन्भाइरोमेंट भनेको के बुझनूंच तपायारू हामरो वरी परी जे जती कुरा हामीले हेरी रायका छों तो सब्वाई किये होता इन्भाइरोमेंट हो है स्राउंडिंग अल अफ अस आर इन्भाइरोमेंट हामरो वरी पड़ी जे जती कुरा जे बस्तु हामी हेली डःए आचो त्यों सब्वऑ किये हो तैंज इनभायरोमेंट हो जास्ते अब बोत विर्वा मानी जनाबर यतावत जती हहरने होंच तो सब्वश वन्यकों इनभायरोमेंट कई पाटो होए तो environment में पर से अब environment मां सब्वै खुड़ालाई समांबेश गडरे कुंच यहिना त्यशे ले surrounding all of us are environment अमरो वरी परी भई का जे जत्ति वसत्यों शमान मानी जनाबरा आमी जे जे कुड़ा है रो। विदिवा यो सब्वै भने को environment हो यह यह शरी बुझनुवाला अब study about environment, environment को बाडे मा अध्यान गर्णु लाए क्ये बनीच? Study about environment, बाता बरन को बाडे मा अध्यान गर्णु लाए हामी क्ये बन्चो बने? Ecology बन्चो ये, Ecology Study about environment is termed as ecology Ecology, बाता बरन को बाडे मा अध्यान गर्णे सास्त्र लाए हामी Ecology बन्चों अब आई बाता बरन मा सब बस बनीच जनाबर ये तावती जती छ तो सब बनीच चाहिए हामरो environment में बस तेसे ले बन्चो surrounding all of us are environment हामरो वरी परी जे जती बस तू अत्वा सर्शमान अडू, मानिस बयो, जनाबर भयो, पसु पंची बयो, बोट बीरु आडू बयो, ये सब बन्चों इनभायो मेंट मा हामी तले राखन सक्षाँ, बुझनु बो, भाता बरन को बारेमा अध्यन गरनुलाई हामी एकोलो जी बन्चों, ला, क्ये जासादी अर्वेस मा बुझनु बो, एजेंट होस्ट्र इनभायो मेंट को बारेमा बुझनु बो, आमर संगल, नेहा जी अरू अरू साथी बबलु जी बुझनु बो, तीवी राए लिनना सक्षू, ए, मल्टी फैक्टोरियल काउजेशन अब डीजी जी थेओरी भने, यह उट्टे रोग धेरेक कारण बाटर लागनु लाए, आम यो थेओरी भन्चों, मल्टी फैक्टोरियल काउजेशन अब डीजी थेओरी, रा यो थेओरी भने दीने भने को प्याटरन को फर भने बेगानिक लिए दिये को हो, रा इसको बेस्ट इग्जाम्पल भने को टीबी हो, टीबी को काउजेश अरूमा जास्ते माइको बेक्टेरियम ट्यूबर कुलोसिस, स्मोकिंग को कारण ले उन्ष, ओभरक्रावडिंग को कारण ले उन्ष, पूर निट्रिशन को कारण ले उन्ष, अथमा कारपर्ट फेक्टरियरूमा काम गरने बेक्तियर ले उन्ष, यो भने को क्यो बहता, यो टेक रोग धेरे कारण बाट लागनू भाए हो, तेले हामी मल्टी फैक्टोरियल कॉजेश अफ डिजीज थेवरी भनचो, यो थेवरी बने को पैटन को फर ले दिएको, यत्ति याद गरन वाला यो थेवरी मा, यो थेवरी ये स्पेशल कमनी केबल डिजीज को लागी छा, ते पनी बुजनू अला, यो पनी थपनू अला, मल्टी फैक्टोरियल कॉजेशन अफ डि अब अरको थेवरी छा, वेब अफ काउजेशन, वेब अफ काउजेशन, रोग लागनू को चेन अरूंचा, वेब अने को योडा, चेन जस्ते भयो, इक्जाम्पल को लागी तब अरले माकुरा को जालो हरनू भको छा अबला, जस्ते माकुरा को जालो, जस्ते यो माकुरा को जालो भए यो औरा सेंट्राल पार्ट मा चैसरी फैल्गे कुण चैसरी पार्ट वरू फैल्य कुण चैस अब यो ए श्पेशली वेफ अब आफ काउजेयों यनसीडी को लागी रहे को चैनून कम्निकेबल डिजीज को लागी रहे को छा वेब अफ कॉजेशन थेवरी जस्ते मल्टी फैक्टवरी अल्थियो कमनी केवल को लागी त्यस्ते वेब अफ कॉजेशन स्पेसली कसको लागी हो तो नोन कमनी केवल डीजीज को लागी हो रह यो थेवरी मा क्ये भने को छबने नोन कमनी केवल डीजीज को कारक तत्तो हरू रिस्ट फैक्टर हरू युटई न भएर बिभिन्न कारण हरू बाट मान छेलाई रोग लाग छा एक्जाम्पल को लागी बीच मा राख दिनुस तपाई हाइपर्टेंशन रा हाइपर्टेंशन के के कारण ले लाग छा त्यों बुझनुस अब एक्जाम्पल को लागी मेले यहां लिए श्मोखिंग को कारण ले हाइपर्टेंशन रूँछु अर को कारण हुँछ? सेडेंट्रि लाइफस्टाइल तापाई को जीवन चक्र एकदम की हुँछ बने सेडेंट्रि छ हूँना? sedentary भने को खाने बसने खाली तेस्ते किसिम को बानी भी होरा भयो भने अब वर खरू इन पुट लिए आउटपुट छही न तेला आमी sedentary लाइफेस्टाइल भन छहूं तेसे गरी fat diet धेरे खानू high fat diet fat को मात्रा के लिनू तो धेरे लिनू तेसे गरी अरको धेरे कारण हरू hypertension को हुना सक्छा यो थेओरी माई ही भने को हो जसरी मकुडा को जालो चाहीं फिजियर वशे कोण्छा तेस्ते नोन कम्निकेबल डिजीज को पनी risk factor फिजियर वशे कोण् कारण बात न भाएड धेरे कारण बात लाघ शा तेला हामी के वशे बन्षो थ वेवाफ काुझेशं यो थेओरी मैक मोहन है र पूझ भने ब्यज्यानउबल डिये को मैक मोहन र पूघ मने ब्यज्यानिकलिपले ब्यघ्यानउबल बुजनु भो नहादी बुजनु भो